नमस्ते, मैं हूं sanjay dixit और आप देख रहे हैं the Jaipur dialogues. Yogi Adityanath ji ने जालौर में नीलकंठ महादेव मंदिर के उद्घाटन के अवसर पर एक भाषण दिया, जो कि इस समय चर्चा का विषय है। और चर्चा का विषय केवल इसलिए है कि हम सब उस विषय वस्तु से अनजान हैं, क्योंकि उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि सनातन धर्म ही भारत का राष्ट्रीय धर्म है। अब यदि मैं आपसे ये कहूं कि यह बात उन्होंने जो कही वह लीगली करेक्ट है। लीगली क्यों करेक्ट है? क्योंकि आज का भारतवर्ष, जो अंग्रेजों का गुलाम भारतवर्ष आज भी है, वो पैदा कैसे हुआ? भारत का जो सिजेरियन ऑपरेशन किया गया, वो भारत का सिजेरियन ऑपरेशन किया गया, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम है द इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947। और ये एक्ट किसका है? ये एक्ट ब्रिटिश पार्लियामेंट का है। और उस ब्रिटिश पार्लियामेंट के एक्ट के सहारे ही आज हम जिंदा हैं। यद्यपि हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन में कहते हैं आर्टिकल 295 में कि that the government of India act 1935 and the Indian Independence Act 1947 shall stand repealed. लेकिन आप कौन होते हैं उसको रिपील करने वाले साहब? वो एक्ट तो ब्रिटिश पार्लियामेंट के हैं और द इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 के हिसाब से जो भारत की प्रभुसत्ता थी वो ब्रिटेन के पास थी। कब तक? 1976 तक। भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी ब्रिटेन की इंटेलिजेंस एजेंसी इसको रिपोर्ट करती थी। कब तक? 1968 तक। फिर भी हम कहते हैं कि भारत स्वतंत्र हुआ, वो बात अलग है। और यह इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 आज भी ब्रिटिश पार्लियामेंट के जो स्टैंडिंग एक्ट्स हैं उनका हिस्सा है।
और इसमें आप साफ-साफ देखेंगे कि भारत का विभाजन मुस्लिम गैर मुस्लिम के आधार पर किया गया। तो गैर मुस्लिम कौन थे? गैर मुस्लिम थे हिंदू, सिख, ईसाई, जैन, जिसमें से हिंदू, सिख और जैन जो है वो हिंदू धर्म का ही हिस्सा माने जाते हैं हमारे संविधान के अनुसार, और ना भी माने जाए तो भी हिंदू जो है उसमें 97% हो जाते हैं या 95% तो है। तो यह राष्ट्र तो हिंदू राष्ट्र ही माना गया था, इसको तो हिंदू राष्ट्र के नाते ही स्थापित किया गया था। ये अलग बात है कि अंग्रेजों ने अपने चेले, अपने मानस पुत्र जवाहरलाल नेहरू को भारत का प्रधानमंत्री अपने दूसरे मानस पुत्र मोहनदास करमचंद गांधी के माध्यम से बनवाया और वो बनवाकर सत्ता का हस्तांतरण उनको किया, और सत्ता का हस्तांतरण करने के साथ-साथ बहुत सारे उसमें छुपे हुए क्लॉजेस रख दिए। और उन छुपे हुए क्लॉजेस में एक ये था कि भाई देखो, तुम इस भारतवर्ष को उसी तरह से चलाओगे जैसे कि अंग्रेज चलाते थे। और अंग्रेज कैसे चलाते थे? वो हिंदू बराबर मुसलमान को बराबर बराबर तोलते थे। जब आप ये बात सुनेंगे, कई बार सुनते हैं कि साहब इस देश में हिंदू और मुसलमान भारत देश की दो आंखें हैं, यानी कि जो 85% है एक आंख, और दूसरी आंख जो है वो कोई 13-14% वाली जो आंख है वो 85% आंख के बराबर है। वाह वाह वाह! ऐसा कार्य जो थे हमारे गांधी बाबा और माननीय नेहरू साहब ही कर सकते थे। तो नेहरू जी के और इनके प्रताप के कारण इस प्रकार की भ्रांतियां उत्पन्न हुई कि भारत जो है वो हिंदू राष्ट्र नहीं है, अपितु भारत जो है वो अंग्रेजों का बनाया हुआ एक तथाकथित सेक्युलर राष्ट्र है। भारत की जब प्रगति आरंभ हुई, जब नेहरू जी की सोशलिस्ट पॉलिसीज धीरे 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 काल के गर्त में समाई और जो सनातन की जो एक मेधा है व्यापार की, एक जो सनातन की एक मेधा है शक्ति की, उन्नति की, तो वह जब प्रकट हुई और जब वो बंधन थे वो कुछ ढीले हुए, कुछ लिबरलाइजेशन हुआ इकोनॉमी का, तब हमने देखा कि भारत उत्तरोत्तर आर्थिक प्रगति कर रहा है। गरीबी भारत की अब 10% से नीचे आ चुकी है, जो किसी समय 60% हुआ करती थी हमारे सोशलिस्ट युग में, इंदिरा जी के समय तक, राजीव जी के समय तक, तो वो 60% से, से घटकर अब 10% से भी नीचे चली गई है। तो ये किस कारण हुआ? इसी के साथ एक इस्लामी राष्ट्र बना था। वो इस्लामी राष्ट्र जो है उसकी आप आज स्थिति देख रहे हैं। वो इस्लामी राष्ट्र भारत की जो सबसे उपजाऊ जमीन थी, सबसे उर्वरा भूमि थी, उसको लेके गया था। और उस समय का जो सबसे महत्वपूर्ण रॉ मटेरियल था, जूट एक्सपोर्ट आइटम, वो भी ईस्ट पाकिस्तान में था। वो सब होने के उपरांत भी आज आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान कहाँ है और भारत कहाँ है। बांग्लादेश तो बच गया, वो तो निकल लिया इनसे, तो अभी बचा हुआ है। तो उसकी तो डॉलर के मुकाबले 104 रुपए ही है उसकी करेंसी। पाकिस्तान की तो दो सौ बासठ पहुंच गई कल। तो भाई इस्लामी राष्ट्र पूरी तरह से पिछड़ गए और एक जो दूसरा राष्ट्र था वो उत्तरोत्तर आगे बढ़ गया। तो इसके लिए हमारे जो कुछ Panchmakkar तत्व हैं, वो Panchmakkar तत्व कहते हैं कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि भारत ने अपने आप को सेक्युलर रखा। हमारे पाकिस्तान के भी जो तथाकथित बहुत जो प्रगतिशील लोग हैं वो भी कहते हैं कि नहीं नहीं, भारत ने सेक्युलर रखा और चूंकि अब भारत जो है हिंदू राष्ट्र की ओर बढ़ रहा है, इसलिए भारत जो है वो भी उसकी प्रगति भी बाधित हो सकती है, अवरोधित हो सकती है। अब इन महान मूर्खों को कौन बताए कि भारत आक्रांताओं के आने से पहले पूरे विश्व की 25 से लेकर 35% तक की जो जीडीपी थी वो भारत से ही जाती थी। तो उस समय भारत सेक्युलर था क्या? भारत तो सनातन धर्म का पालन करता था और सनातन धर्म के पालन से ही उन्नति होती है, ये भारत ने तब दिखाया था, भारत आज दिखा रहा है।
इसलिए योगी जी ने जो कहा और योगी जी ने जो राम मंदिर को एक राष्ट्रीय मंदिर के रूप में, राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में स्थापित होने की बात की, उसका जितना स्वागत किया जाए उतना कम है। क्योंकि मैं आपको बताऊं क्यों, मैं ये कहना चाहता हूं कि भारत की जो भी उन्नति है उसके मूल में क्या है, उसका मूल तत्व क्या है, वो सब आप लोग महर्षि अरविंद की उत्तरपाड़ा स्पीच से, जो उत्तरपाड़ा का उनका आख्यान है 1909 का, उससे ग्रहण करें। गूगल पर जाएं और देख लें, अंग्रेजी, हिंदी, हर भाषा में, बंगाली, हर भाषा में वो वहां पर उपलब्ध है। उसको भारत की उन्नति का एक मानक, और मैं ये यदि कहूं कि भारत का, भारत के संविधान का जो प्रियम्बल है वो उत्तरपाड़ा स्पीच से लिया जाना चाहिए। मैं आज उसकी प्रस्तावना करता हूं। जब अनुशीलन आंदोलन हुआ, और मैं आपको बताऊं कि एकमात्र पूर्ण सफल आंदोलन यदि कोई हुआ है तो वो बंग भंग के विरुद्ध हुआ है, जिसमें कांग्रेस जो थी वो आरंभ में ही छोड़कर भाग गई थी और अनुशीलन समितियों ने, क्रांति अनुशीलन समिति ने, क्रांतिकारियों ने, इन्होंने मिलकर उस आंदोलन को चलाया और उससे अंग्रेज अंततः इतने घबराए कि उन्होंने बंग भंग का निर्णय वापस लिया और बंगाल को पुनः एकीकृत किया। तो महर्षि अरविंद क्या कहते हैं, सुनिए, मैं आपको पढ़ के बताता हूं। पहले भी ये मैं केवल लास्ट पैरा का एक, उनका जो लास्ट पैरा, बहुत लंबी स्पीच है तो उसका जो लास्ट पैरा है उसमें से पढ़ के बता रहा हूँ। पहले भी एक बार जब मेरे अंदर यही शक्ति काम कर रही थी तो मैंने आपसे कहा था कि यह आंदोलन राजनीतिक आंदोलन नहीं बल्कि एक धर्म है। याद कीजिए भगवत गीता वो यही कहती है। यहाँ महर्षि अरविंद कह रहे हैं कि यह आंदोलन राजनीतिक आंदोलन नहीं बल्कि एक धर्म है, एक विश्वास है, एक निष्ठा है। उसी बात को आज फिर मैं दोहराता हूं, किंतु आज मैं उसे दूसरे रूप में उपस्थित कर रहा हूं। आज मैं उसे दूसरे ही रूप में उपस्थित कर रहा हूं। आज मैं यह कहता हूं कि सनातन धर्म ही हमारे लिए राष्ट्रीयता है। यह हिंदू जाति सनातन धर्म को लेकर पनपती है। जब सनातन धर्म की अवनति होती है तब इस जाति की भी अवनति होती है।
और यदि सनातन धर्म का विनाश संभव होता तो सनातन धर्म के साथ ही साथ इस जाति का भी विनाश हो जाता। सनातन धर्म ही है राष्ट्रीयता, यही वह संदेश है जो मुझे आपको सुनाना है। ये महर्षि अरविंद ने 1909 में कह दिया था, लेकिन अंग्रेजों ने फिर अपने पिट्ठुओं को ले आया आगे और उस शक्ति को, जो शक्ति स्फूर्ति जो जागृति हुई थी उस आंदोलन के माध्यम से, उसको विकल करने के लिए, उसको निष्फल करने के लिए उन्होंने गांधी नामक व्यक्ति को यहाँ प्रतिस्थापित किया, जिसकी प्रतिष्ठा में गीत गाते गाते सारे दल जो हैं वो थक चुके हैं और हम भी उन्हें सुनते सुनते थक चुके हैं। और अब हम उन गीतों को, गांधी महिमा मंडन के गीतों को विनष्ट कर देना चाहते हैं। इसलिए जो भी योगी जी ने कहा वह शत प्रतिशत सत्य है। और महर्षि अरविंद की बात आज 2023 में मुखरता से कोई राजनेता जो एक संत भी है वो पब्लिक प्लेटफॉर्म पर कह रहा है, यह मेरे लिए भारत राष्ट्र की, भारत देश की एक प्रगति है। अब इस प्रगति को परम उन्नति की ओर ले जाना है। जय हिंद, वंदे मातरम।